जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है सुफियान और स्वागत है आप सभी का TECH HEADLINES के एक नए एपिसोड में। देखो यार, मैं जानता हूँ कुछ मेरे भाई लोग कंप्लेन कर रहे थे कि सुफियान भाई आप न्यूज़ नहीं डाल रहे हो, वीडियोस नहीं आ रहे हैं। यार मैं बताया था कम्युनिटी पोस्ट में Nothing Phone 2 के लॉन्च के एक दिन बाद कि मार्केट ठंडा हो गया है, न्यूज़ नहीं आ रहे हैं, तो कुछ दिनों तक वीडियोज़ नहीं आएंगे। अब भाई ज़बरदस्ती तो बना नहीं सकता ना मैं, ऐसा नहीं कि मैंने कुछ ट्राई नहीं किया, ट्राई किया मैं, लेकिन कभी मेरी तरफ बिजली चला जा रहा है तो कभी ढेर सारा पसीना आ जा रहा है। मैं बहुत सारी कोशिश किया लेकिन बन नहीं पा रहा है। कैमरा इतना हीट हो जा रहा है कि मत पूछो यार, उंगली जल जाएगा, अब समझ सकते हो यार। तो मैं सोचा चलो ठीक है, थोड़ा सा मौसम ठंडा होगा तो बनाएंगे। और मैं हर दिन ट्राई करता हूँ कि भाई आज न्यूज़ आएंगे करूँगा मैं, लेकिन नहीं होता यार, हर दिन केवल एक दो न्यूज़ ही आ रहे हैं। तो सैटरडे को जाके पूरे हफ्ते का न्यूज़ कलेक्ट किया एंड अब जाके आपको मैं न्यूज़ दे रहा हूँ। खैर, सबसे पहला अपडेट आ रहा है ऑनर की तरफ से। मैं आपको 3-4 दिन पहले ही कम्युनिटी पोस्ट में बता दिया था कि ऑनर अगस्त के मंथ में इंडिया में आ रहा है। ऊपर से हमारे जो Madhav Sheth सर हैं वो अपना ट्विटर का बायो भी चेंज कर दिए, देख लो यार, वो भी टीज करना चालू कर दिए कि Honor India में आने वाला है, वो बहुत ही अच्छे अच्छे फोन्स को लॉन्च करेंगे। अब कुछ भाई लोग मुझसे बार बार पूछते रहते हैं, सुफियान भाई कौन से ऑनर के फोन्स इंडिया में लॉन्च होंगे। देखो यार, अभी स्पेसिफिक नाम तो बिल्कुल भी नहीं पता चला है कि कौन से ऑनर के फोन्स इंडिया में आ रहे हैं। अब मुझे बस इतना ही पता चला है, रूमर्स उठे हैं कि मिड रेंज फ्लैगशिप हो गए, प्रीमियम फ्लैगशिप फोन्स हो गए, ऐसे ऐसे फोन्स के ऊपर वो ज़्यादा ध्यान देंगे। और याद रखना, ऑनर का अपना स्टाइल होता है प्राइस रखने का, वो अग्रेसिव प्राइस नहीं रखेंगे पोको रेडमी की तरह, वो बहुत ही अच्छा खासा प्राइस रखते हैं, ओप्पो के जैसे, वीवो के जैसे, नथिंग के जैसे। इस बात को ध्यान में रखना। आपको याद होगा मैं आपको पिछले महीने OnePlus 12 के कॉन्सेप्ट रेंडर्स और स्पेसिफिकेशंस दिखाया था। तो यार OnePlus 12 के काइंड ऑफ ऑफिशियल रेंडर्स आ चुके हैं, क्योंकि ऑन लीक्स क्रिएट की है और भाई ऑन लीक्स जो भी रेंडर्स क्रिएट करते हैं ऑफिशियल डिजाइन से, ऑफिशियल प्रोडक्ट के डिजाइन से मैच कर जाते हैं। तो OnePlus 12 देखने में अच्छा लग रहा है यार, हालांकि OnePlus को कुछ चेंजेस करने चाहिए कैमरा मॉड्यूल के साथ, लेकिन फिर भी ठीक ठाक ही दिखाई दे रहा है। और आपको याद होगा मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, चाइनीज ब्रांड्स जो हैं, जो भी अपने महंगे फोन्स को लॉन्च करेंगे इस साल, ज़्यादातर महंगे फोन्स में पेरिस्कोप लेंस होगा ही होगा। जैसे Realme का GT series का कोई नया फोन हो गया, iQOO 12 series के फोन्स हो गए, OnePlus 12 हो गया, इन सब फोन्स में आपको पेरिस्कोप लेंस देखने को मिलेगा। और भाई OnePlus 12 इस साल के एंड में नवंबर दिसंबर के आसपास तक, प्रॉबली दिसंबर तक चाइना में लॉन्च होगा एंड अगले साल के अप्रैल तक इंडिया में आएगा, ऐसे ऐसे रूमर्स हैं। वैसे OnePlus का बात निकल गया है तो OnePlus का जो फोल्डेबल फोन वाला जो इवेंट होगा ना यार, इसका डेट बाहर आ गया है। ये आज से ठीक एक महीने बाद, एक डेढ़ महीने बाद होगा, अगस्त के 29 तारीख को। हाँ यार, अनपैक्ड इवेंट जो सैमसंग का है वो जुलाई की 29 तारीख को हो रहा है, उसके ठीक एक महीने बाद अगस्त की 29 तारीख को OnePlus का फोल्डेबल वाला इवेंट होगा। और भाई ये जो OnePlus का फोल्डेबल फोन है ये इंडिया में भी लॉन्च होगा, क्योंकि OnePlus Open इस फोल्डेबल फोन का नाम है और ये जो नाम है इंडिया में ट्रेडमार्क भी OnePlus करवा चुका है, तो इंडिया में भी अपने फोल्डेबल फोन को वो लेकर आएगा।
Samsung Galaxy Z Fold 5 से भिड़ने के लिए। Redmi K60 Ultra के स्पेसिफिकेशंस, रेंडर्स आपको कई बार बता चुका हूं, लेकिन इस बारी ऑफिशियल बैक पैनल का रेंडर निकल के आ गया, देख लो। ये ऑफिशियल लुक है, ऑफिशियल कलर है, देखने में अच्छा लग रहा है यार। वैसे ये फोन इसी महीने लॉन्च हो जाएगा, ऐसे ऐसे इन्फॉर्मेशन हैं। And I hope so Poco बाबू उसको रीब्रांड करके ले आए इंडिया में। वैसे पोको से तो अब डर लगता है मेरे को, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ जुगाड़ लगा के Xiaomi, Redmi, Poco कुछ भी करके इस फोन को इंडिया में ले आए तो मजा आ जाएगा। वैसे पोको का बात निकल गया है तो मैं आपको कई बार बता चुका हूं यार कि पोको के फोन्स में अभी थोड़ा सा गड़बड़ी चल रहा है। Okay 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 वैसे यार पोको का बात निकल ही गया है तो मैं आपको कई बार बता चुका हूं पोको के फोन्स में अभी गड़बड़ी चल रहा है, तो एज ऑफ now आप खरीदने की कोशिश मत करो, क्योंकि यार फोन्स काफ़ी अच्छे पोको बनाता है, हर मामले में बेस्ट है, लेकिन यार क्वालिटी इशूज बहुत ज़्यादा हो गए हैं। अपडेट्स के बाद बंदों के फ़ोन्स इस तरीके से ख़राब हो रहे हैं मत पूछो। आजकल तो बंदा अपडेट भी नहीं कर रहा तब भी फ़ोन ख़राब हो जा रहे हैं। तो यार अभी मत खरीदो यार, क्योंकि मैं खुद विक्टिम हूँ, मैं जानता हूँ। पोको X2 को मैं बनवा बनवा के थक गया, अभी भी ठीक तरीके से बनता नहीं है। सर्विस सेंटर जाओ तो सर्विस मिलेगा नहीं, मेरे को तो नहीं मिला यार। तो मैं इसलिए कहता हूँ बच के रहो यार अभी as of now. Poco brand खराब नहीं है, बस आजकल वो ध्यान नहीं दे रहा अपने प्रोडक्ट्स के ऊपर। एक बार ये ध्यान देने लग जाए तो फिर से सब लोग प्यार करने लग जाएंगे। सही क्वालिटी के साथ अपने फ़ोन्स को लॉन्च करे बिना किसी गड़बड़ी के साथ, अच्छा सर्विस दे हम लोगों को, आफ्टर सेल सर्विस, तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है। आज जानते हो क्या हुआ, किसी बंदे का Poco F5 खराब हो गया, डेड हो गया। देख लो स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, बेचारा ट्विटर पे बार बार सबको टैग करके कह रहा है भाई उसको परेशानी होगा क्योंकि बंदा अभी हाल फिलहाल में ही फोन खरीदा यार, खराब हो गया। तो यार कितना डर लगता है कि आप इतना पैसा इकट्ठा करके मेहनत से फोन खरीद रहे हो और वो खराब हो जाता है। जरा सोच कर देखो उन पे क्या बीतती होगी जिनका वारंटी पीरियड से जैसे निकला फोन खराब हो गया। ये मेरे साथ हुआ था जब पोको X2 में लिया था, वारंटी पीरियड से बाहर निकला उसके 3-4 महीने बाद वो खराब हो गया। हार्डली 3 महीना मेरे को याद है ठीक से, मार्च के आसपास की बात है, खराब हो गया। इस साल के मार्च नहीं, अगले साल के मार्च में। तो फिर सर्विस सेंटर गया तो बना नहीं, 10-10 हज़ार रुपये मांग रहे थे यार, कहाँ से ला के दूंगा, उससे अच्छा तो उससे नया फ़ोन ले लेता मैं, तो लोकल मार्केट से बनवाया मैं। तो इसलिए कह रहा हूँ यार अभी थोड़ा सा बच के रहो पोको फ़ोन से। तो यारो फाइनली Chandrayan 3 अच्छे तरीके से सही तरीके से लॉन्च हो चुका है और यार ये बहुत प्राउड मोमेंट है हम सब इंडियंस के लिए, बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि यार Chandrayan 3 का मिशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Chandrayan 3 में क्या होगा कि एक रोवर रहेगा जो चंद्रमा में जाकर रिसर्च करेगा। हर बार क्या होता था कि ऊपर से सैटेलाइट सब कुछ रिसर्च करता था, लेकिन इस बारी एक रोबोट जाएगा चंद्रमा में। देखे होगे ना फिल्मों में रोबोट चलता रहता है मार्स के ऊपर, चंद्रमा के ऊपर, तो वैसा वाला होने वाला है भाई। फिलहाल तो इंटरनेट में यही इन्फॉर्मेशन घूम रहे हैं, ज़्यादा कुछ डिटेल्स सामने नहीं आए हैं। मुझे जो भी अपडेट्स पता चलेंगे Chandrayan 3 के रिगार्डिंग कभी भी मैं आपको हमेशा अपडेट करता रहूंगा यार। बहुत अच्छा लग रहा है यार, बहुत अच्छा लग रहा है। आपको याद होगा मैं आपको अपकमिंग स्मार्टफोन्स की वीडियो में कहा था कि Realme C series का कोई एक फ़ोन इंडिया में जुलाई के मंथ में लॉन्च होगा। तो यार Realme C53 India में 19 जुलाई को लॉन्च हो जाएगा। अच्छे स्पेक्स दे रहा है, 108 मेगापिक्सल का कैमरा है और यहाँ पर 5000 mAh battery भी मिलेगा। बस प्राइस सही रख दे Realme, बस यार और कुछ नहीं। हमारे Carl Pei भैया कितने अच्छे हैं, दुकान में बैठकर खुद से अपना फ़ोन सेल कर रहे हैं, एम्प्लॉय को नहीं बैठाए हैं, खुद से दे रहे हैं सबको फ़ोन।
दे रहा है मतलब कि वो सेल कर रहे हैं, समझ गए। तो कितनी अच्छी बात है यार, कंपनी का मालिक खुद फोन बेच रहा है यार, ये होता है भाई डाउन टू अर्थ होना। खैर Nothing Phone 3 के इन्फॉर्मेशन आने लग गए। हाँ यार, रूमर्स में सब लोग फिर से तुक्का लगाने लग गए हैं कि भाई Nothing Phone 3 जुलाई में लॉन्च होगा 2024 के, क्योंकि Nothing Phone 1, Nothing Phone 2 सब के सब जुलाई में लॉन्च हुए हैं, तो Nothing Phone 3 भी जुलाई में लॉन्च होगा। लेकिन यार ऐसा नहीं होगा, इस बार ही Nothing Phone 3 में बहुत बड़े बड़े चेंजेस होंगे, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा। हो सकता है कि अगस्त 2024 के आसपास Nothing Phone 3 आए, पर सब लोग स्पेकुलेट कर रहे हैं यार, स्पेकुलेशंस। Samsung Galaxy S23 fan edition इस साल के एंड तक लॉन्च हो जाएगा। आपको मैंने बताया भी था, ये गीक बेंच पे पकड़ा गया है, Exynos 2200 वाला प्रोसेसर है। तो आज इसका स्नैपड्रैगन वाला वर्जन गीक बेंच पे पकड़ा गया है। 8+ Gen 1 processor नहीं होगा, 8 Gen 1 processor होगा। सही सुन रहे हो यार, 8 Gen 1 processor. वैसे अपने को क्या फर्क पड़ता है, क्योंकि 8 Gen 1 यानी कि स्नैपड्रैगन वाला जो वर्जन होगा S23 series का, वो आपको यूएस कनाडा में लॉन्च होता हुआ दिखाई देगा, लेकिन जो एक्सिनोस वाला वर्जन होगा वो इंडिया में लॉन्च होगा। हाँ यार, हर बार की तरह इस बार भी एक्सिनोस वाला वर्जन ही आ रहा है इंडिया में। यार क्यों यार सैमसंग, यार क्यों <laughs> क्यों यार, फिर से वही दर्द वही तकलीफ। हमारे लावा ब्रांड की तरफ से कुछ अच्छे अपडेट्स हैं। लावा के जो हेड हैं उन्होंने कहा कि अगले महीने अगस्त में वो एक फ़ोन लॉन्च करेंगे 15,000 रुपए के आसपास। फिर कुछ दिनों के बाद, कुछ हफ्तों के बाद वो एक और ऐसा फ़ोन लॉन्च करेंगे जो क्वालकॉम के प्रोसेसर के ऊपर होगा। देखिए कि मीडियाटेक के प्रोसेसर के ऊपर ही लावा के फ़ोन लॉन्च हो रहे हैं, तो वो कहे कि क्वालकॉम के प्रोसेसर के ऊपर भी एक फ़ोन लॉन्च करेंगे वो, लेकिन उसको थोड़ा सा टाइम लगेगा अभी, पहले ये जो 15,000 वाला फ़ोन है वो लॉन्च होगा। आप में से बहुत सारे भाई लोग पूछ रहे थे सुफियान भाई iQOO Neo 7 Pro का सेल कब होगा, हम लोग तो कब से इंतजार कर रहे हैं। आज से सेल चालू हो चुका है, जल्दी जाओ खरीद लो, और बहुत अच्छे अच्छे ऑफर्स में मिल रहे हैं, दिखा दे रहा हूँ, देख लो यार, जल्दी जाओ खरीद लो, फिर स्टॉक खत्म हो जाएगा। इस बारी सैमसंग अपने बहुत सारे टैबलेट्स को लॉन्च करने वाला है अनपैक्ड इवेंट में, यानी कि जुलाई के 29 तारीख को। Galaxy Tab S9 series के तो टैबलेट्स आ ही रहे हैं, लेकिन FE series के भी दो टैबलेट्स इस बारी आ रहे हैं, Samsung Galaxy Tab S9 FE और Samsung Galaxy Tab S9 FE Plus। इन दोनों टैबलेट्स के रेंडर्स आ चुके हैं, स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, देख लो। तो बहुत ही अच्छे आपको प्राइसेस पे बहुत ही अच्छे टैबलेट्स मिलेंगे सस्ते में। FE series के जो टैबलेट्स होते हैं कम पैसों में बहुत अच्छे स्पेक्स रहते हैं, सैमसंग के प्रोस्पेक्टिव से कह रहा हूं, अगर जिस बंदे को सैमसंग का टैबलेट चाहिए तो। वैसे आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेंडर्स कैसे लग रहे हैं और आपको ऐसे ही टैबलेट्स दिखाई देंगे, क्योंकि ऑन लीक्स रेंडर्स क्रिएट किए हैं। बहुत ही जल्द मैं आपको Samsung Galaxy Tab S9 series के टैबलेट्स के भी स्पेसिफिकेशंस, रेंडर्स वगैरह दिखाऊंगा। वैसे तो कई बार दिखा दिया हूँ, स्पेसिफिकेशंस भी बताया हूँ, लेकिन पूरा एक समरी करके आपको दिखा दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट Tech News तक तो दिखाई दूंगा। आप ये वाला न्यूज पक्का कहीं ना कहीं सुने होंगे, नहीं सुने? हमारे इलॉन चचा पैसे देने लग गए हैं ट्विटर क्रिएटर्स को। जो ट्विटर पे क्रिएटर्स है उनको मंथली सैलरी मिलेगी अब से, या फिर जो भी उनका पैसा होगा उनको मिल जाएगा। तो यार ये ऐसे नहीं मिल रहा है, अगर आपका कोई ट्वीट 5 मिलियन से भी ज्यादा इंप्रेशंस लेकर आएगा तभी आप ट्विटर के ये मोनेटाइजेशन प्रोग्राम में शामिल होगे, जो आपको पैसे देंगे इलॉन चचा। 5 मिलियन समझते हो, बहुत ज्यादा होता है। अगर सीधे शब्दों में कहूं 5 मिलियन व्यूज आपके किसी ट्वीट पे होंगे तभी आपको मिलेगा।
तभी आपको सैलरी मिलना चालू होगा। अमेजॉन का प्राइम डे सेल चालू हो चुका है, कमाल के फोन्स पे कमाल के ऑफर्स मिल रहे हैं, जाके घूम फिर के आना, क्या पता आपको बहुत अच्छा ऑफर मिल जाए। लेकिन फ्लिपकार्ट का बिग सेविंग्स डे सेल भी चालू होने वाला है, 15 से 19 जुलाई तक चलेगा, तो यार वहां पर भी घूम फिर के आना और पैसे वैसे बचा के रखो, क्योंकि यार दिवाली सेल अब आने वाला है। Vivo V29 Pro अगले महीने अगस्त में लॉन्च हो जाएगा बाहर की कंट्रीज में। इंडियन अवेलेबिलिटी को लेकर जैसे मुझे कुछ पता चलता है ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताता रहूंगा, लेकिन इस साल के एंड तक तो चांसेस थोड़े से कम लग रहे हैं, क्योंकि हाल फिलहाल में ही V27 series के फोन्स इंडिया में आए हैं। इतने जल्दी V29 series के फोन्स को इंडिया में वीवो लेकर आ जाएगा, थोड़ा सा अटपटा सा लग रहा है ना। मुझे जहाँ तक लगता है टाइम लगाएगा वीवो, क्योंकि इसको V27 series के फोन्स को भी तो क्लियर करना है। Redmi Note 13 आज EEC certification को क्लियर कर चुका है। देखो यार, मैं फिर से आपको बताना चाहता हूँ, Redmi Note 13 series के फोन्स ये जितने भी सर्टिफिकेशन पे घूम रहे हैं ये चाइना वाले हैं, ये इस साल के एंड तक चाइना में लॉन्च होंगे। जो हमारे इंडियन वर्जन होंगे या फिर जो भी इंडिया में Redmi Note 13 series के फोन्स आएंगे वो अगले साल आएंगे, इस साल नहीं आएंगे, ठीक है। तो पहले चाइना में लॉन्च होने दो, फिर बताते हैं यार। हमारे इलॉन चचा बहुत ही जल्द XAI को लॉन्च करने वाले हैं, बहुत सारे फीचर्स भी लॉन्च करेंगे, टेस्टिंग फेज में भी रहेगा, सभी लोग टेस्ट करेंगे, यूज़ करेंगे, मतलब कि बीटा वर्जन में रहेगा। साधारण शब्दों में समझाऊं तो ये चैट GPT से भिड़ेगा, गूगल बार्ड से भिड़ेगा, समझ गए। और हमारे इलॉन चचा बना रहे हैं यार, तो कुछ तो इंटरेस्टिंग देखने को मिलेगा अपने को। इन्फिनिक्स के GT series के स्मार्टफोन्स के बारे में आपको मैं बहुत ही लंबे टाइम से बताते हुए आ रहा हूं आज, लेकिन फाइनली Infinix GT 10 Pro और Pro Plus के लाइव इमेजेस और स्पेसिफिकेशंस कुछ बाहर आ चुके हैं। Pro Plus में तो आपको लाइटें भी देखने को मिलेंगी नथिंग फोन के जैसे। साइड में सारे स्पेसिफिकेशन है, देख लो यार। और 160 वाट के फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट होगा। और ये जो दोनों स्मार्टफोन्स हैं अगले महीने बाहर की कंट्रीज में लॉन्च हो जाएंगे अगस्त के मंथ में। इंडियन अवेलेबिलिटी को लेकर कुछ अगर पता चलेगा तो बताऊंगा, लेकिन यार एक बात जान के रखो, इनका प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा होगा, 30,000 तक तो टच करेगा इन्फिनिक्स, ठीक है, क्योंकि इन्फिनिक्स का फ्लैगशिप फोन है यार, ऑब्वियसली बात है। वैसे आप बताओ यार, आप इतने पैसे लगाओगे 30-35 हज़ार रुपये इन्फिनिक्स टेक्नो के फ़ोन्स के ऊपर? मैं होता तो नहीं लगाता। वैसे फ़ोन्स काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन Infinix GT 10 Pro यार इतना पुराना प्रोसेसर दे रहा है, Dimensity 1300 दे रहा है यार, इतना पुराना यार, बहुत पुराना हो गया ये। खैर अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर से करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। हमेशा अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।